हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू टू टेक्ट नॉलेज आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Microsoft Word के बारे में कि Microsoft Word का कैसे इस्तमाल किया आता है कैसे उसमें कोई लेटर लिख सकते हैं या कोई पूरा नॉवेल लिख सकते हैं बहुत सारे काम की जाते हैं जो कि मैं उसके बारे में आपको बता हूँ इसका इस्तमाल किया आता है सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर लैप्टॉप को उपन करिएगा उसके बाद आप यह अपना कर्सर से राइट क्लिक करिएगा और न्यू में जाईएगा न्यू में यहां देखिए Microsoft Office Word वहां क्लिक करना है यह आपका Microsoft Word Microsoft Office Word आ गया उसमें Left क्लिक करके Double क्लिक करना है उसमें क्लिक करिए यह देखिए Microsoft Word का पेज खुल गया यह पूरा Microsoft Word का पूरा पेज है जहां पर सब चीजें आप इसमें कर सकते हैं चाहे Letter लिखना हो Envelope लिखना हो Mail Merge करना हो कोई कोई पूरा पूरा Document कर लिखना हो सारी चीजें आपका सकते हैं कर सकते हैं इसके बारे मैं आज मैं पूरा पूरा नॉलिज बताऊंगी कैसे इसका इस्तेमाल किया राता है सबसे पहले मैं इसके बारे में पूरा नॉलिज दे रहती हूं कि क्या क्या चीज इसमें क्या क्या चीज है और किस चीज को क्या क्या कहते हैं इसके लिए मैं अब स्टार्ट करती हूं सबसे उपल यह देखेए यह जो है यह टाइटिल बार है यह वाले पूरे भाग को टाइटिल बार कहते हैं तेटिल बार में इदर कॉर्णर पर देखेए यह जो बना हुआ है यह ओफिस-बतन है इसमें आप क्लिख करेंगे left click करेंगे तो इसमें new, open, save, save as, print, prepare, send, publish, close यह सारी चीज़ें इसमें आती है office बटन में और इसके बगल में यह जो है यह quick access bar है customize quick access bar कहते है इसमें save आता है, undo आता है, redo आता है यह सारी चीज़ें आती है और इधर right में देखिए इसको यह जो dash type का minus type करेंगे वो minimize है इसको आप minimize कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ऐसे खोल सकते हैं और इसके बगल में जो है, यह restore down है यह आप इसको छोटा कर सकते हैं, बढ़ा कर सकते हैं और इसके बगल में यह cut close का आपको दबा देंगे तो यह close हो जाएगा document, यह page close हो जाएगा Microsoft Window फिर देखिए यह जो नीचे उसके है एक button यह वाला भाग को, इसको menu bar करते हैं menu bar में जो buttons होते हैं home, insert, page, reference, mailing, review, view इसको menu bar करते हैं देखिए यह page layout, reference, mailing, review, views और यहाँ पा देखिए यह help है word के बारे में कुछ knowledge चाहिए MS word के बारे में कुछ knowledge है MS word के बारे में सारी चीज़े इस help में लिखी होते हैं और उसके नीचे देखिए यह जितने भी यह सारे चीज़े यह ribbons हैं clipboard, point, paragraph, styles और यह वाले भाग को standard toolbar कहते हैं और यह वाले भाग को formatting toolbar कहते हैं फिर देखिए अब मैं एक चीज़ की बारे में बता रही हैं यहां पर इधर बगल में paste का button है paste जो कि आप कोई लेटर लिखते हैं उसको वही सेम चीज़ अगर चाहिए तो इस button का इस्तमाल होता है और यह cut का button है यह copy का button है यह मैं आपको एक चीज़ अभी मैं करके बताऊंगी कैसे कैसे इसका इस्तमाल किया रहता है यहां पर यह bold का button है कोई चीज मुझे कोई word को बड़े action में करना है तो यह bold है और को italic करना है अंडरलाइन उस पर करना है और यह किसी चीज को मुझे काट के दिखाना है कि cutting है तो यह cutting इसको strike throw करते हैं फिर यह देखिए यह size है size को आप बड़ा font size है किसी letter को यह word को बड़ा या छोटा कर सकते हैं और यहां पर font है इसमें aerial है, times new roman है different style है जिसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहां पर यह bullets है bullets है, numbering bullets है यह multi level list है और इसके निचे देखिए इतना इस चीज के जाए इस्तेमाल नहीं होता अलेकिन जहां जहा यह basic knowledge के लिए इतना आपको knowledge रखना पड़ी है कि यह चीजें M.S. Word ले होती है और यह देखिए नीचे जो यह है I sign text left है you sign it to this है, left में करना窃ता है you sign it to Amazon फिर ये normal है different differences तरह से ये आप click करेंगे वैसे वैसे पता चलेगा कि क्या differences आते हैं यहाँ देखिए find का button है कोई चीज find करना हो कोई word find करना हो तो इसमें type किया आता है replace किसी word को किसी word से change करना हो तो इसमें किया आता है और ये select button है देखिए अब मैं आपको इसको करके बताती हूं कि कैसे होता है जैसे मैं कुछ लिखती हूँ देखिए मैंने ये एक सेंटेंस लिखा है अब मैं बताऊंगी कैसे क्या क्या फरकाता है ये सब बटन का कैसे यूज हो रहा है अब मैं पहले से पेश्ट से सुरू कर रही हूँ सबसे पहले ये लिखने के बाद आप को करसर से पूरा सेलेक्ट करेंगे फिर आप जिसे आप इसी चीज़ को एक बार और लिखना है और लिखना है तो इसके लिए अब जहां चाहिए ऐसे करके यहाँ पर राइट क्लिक करके राइट क्लिक करके यहाँ पर आप कॉपी का आपको यही चीज़ सेम कहीं और चाहिए तो इसको कॉपी का बटन दवाएंगे और यहाँ करके कॉपी के बटन के बाद यहाँ पर पेस्ट का यह जो बटन है या तो आप करसर से कर सकते हैं या तो यहाँ इस बटन पर जा सकते हैं तो यहां करेंगे तो same to same यह देखिए यह आ गया फिर उसके बाद आप क्या करेंगे अब आपको cut का चाहिए अब cut का button यूज करना हो किसी जी इसको काटना हो कि हाँ मेरे को यह नहीं चाहिए या इसको कुछ हटाना है तो आप इसको करके आप यह जो cut का कैंची का निशान है उस पर कर देंगे click तो वो cut हो जाएगा select करके cut पे आप button दबा देंगे तो वो cut हो जाएगा ठीक है फिर यह आपका यह आ गया फिर आपको देखिए मैं इसको bold करके दिखाती हूँ यह वालब बॉल्ड का button है देखिए यह bold हो रहा है यह मैं पहले इसके size hold से बढ़ा देती है तब आपको पर देखिए लेगा ठीक है यह select करेंगे आप देखिए area में क्या style होता है टाइम्स रोमन में क्या size बता है यह आप different different जो यह है पॉइंट है आप करके देख सकते हैं क्या फरकाद आप हाथी करसर ही access करेंगे तो बड़ा चोटा उस type से यह बन जाएगा area बन जाएगा times बन जाएगा times new normal यहां से size बढ़ा सकते हैं जिससे कि मेरे को 72 size इतने बड़े हो गया 36 18 चाहिए इतना बड़ा हो गया फिर यह 28 चाहिए इतना बड़ा हो गया तो आप access कर सकते हैं ठीक है इतना बल्ड मैंने कर दिया बल्ड हो गया बॉल्ड नहीं चाहिए तो रज़त माथल स mind- biz你 यह जो A का button है, capital letter में, इसको आप click करते जाएगे, तो बढ़ता जाएगा, चोटा करना हो, small करना हो, तो करते का, small हो जाएगा, ठीक है, अब आपको इसका background अगर change करना हो, पिछे का, तो इसके लिए यह button है, text highlight color, है, तो कोई भी highlight, आप कोई भी रंग लिख, देखिए, मैं जिसे cursor घुमा रही है, वैसे इसका रंग change हो रहा है, अब मैं जब कोई yellow करना है, तो मैं yellow दबा दिया, अब देखिए, यह जो अब लिखा हुआ है, इसको मुझे, कोई रंग पे, कोई भी रंग लाल चाहिए, यह देखिए, यह लाल किया, तो मैं लाल हो गया, रेड हो गया, फिलाल मैं black ही रखती हूँ, फिर यह आप कर सकते हैं, इसको अब देखिए, bullets, bullets कर अस्तमाल, left कर सकते हैं, right कर सकते हैं, bullets कर दिया मैंने, middle करना middle हो गया, यह देखिए, right मैंने कर दिया, तो right हो गया, जैसा इस आपको बैसा यह बटन सेलेक्ट करके आप इस बटन को यूज कर सकते हैं ठीक है? और यहां देखिए बुलेट नमबरिंग अगर आप कोई चीज लिखे हैं इसके निजसे मैं लिख देती हूँ इसको साइस हो से में बढ़ा देती हूँ अब मेरे को Yuma numbering चाहिए ऐसके निचेius अप के अब बुलेट क सकते हैं आप इस बुलेट कर सकते हैं इसको आप इसलेको बुलेट कर सकते हैं तिसरा बटन जो है multi level list है इसको आप multi level list में भी कर सकते हैं इसको दबा के आप वैसे style कर देंगे तो वैसे सार जाएगा ठीक है ठीक है फिर आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं इस different style है आप इसमें से click करके देख सकते हैं क्या फरक आता है तो आप इसको select करके आप changes देखते हैं कोई चीज find करना होती find के लिए है कैसे find किया आता है कोई चीज जिसे मैंने बीच में कहीं लिखा computer कहां पर है तो यहां जाके find में जाके computer type करिए तो वो select आपको highlight कर देगा देखिए यह find पे अपने आप highlight कर रहा है कि हाँ पक computer है find करना हो वैसे यह आपको replace करना हो computer के जगह कोई आपको इस button में जाएंगे computer के जगह मुझे टेक लिखना है TCH find कर देखिया तो replace button दवा देखिए तो आप replace हो जाएगा ठीक है ठीक है आप ऐसे बटन दवाके से देखिएगा पिर देखिए insert है insert में कोई चीज आपको लाना है तो insert button है कोई चीज इसमे pictures आने हो तो यह pictures है clipboard है, shaping है smart है smart है, chart है यह सारी चीज़े आप ला सकते हैं कि मैं करकर दिखा तो pictures में लाना हो आपके pictures है कोई pictures जैसे मैं यह लेती है insert करना हो लाना हो तो यह pictures देखिए यहां आजागा यह देखिए picture आगया ठीक है यह देखिए तो यह chart है यह Microsoft Excel से ही आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते है numbering घटा बढ़ा सकते है यह इसके बारे में आप insert से कर सकते है ठीक फ्रेंड्स अब इसके बारे में और नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके बारे में पुरी नॉलज दूंगी कि यह page layout क्या है reference क्या है, mailing क्या है review, view design layout thank you for watching this video if you like this video, please subscribe to my channel thank you